वही आयोध्या में एक बार फिर से रामंदिर नर्मान को लेकर हलचल शुरू हो गई है। सरकार के दौरान भी साल 2015 में राजस्थान से पत्थर मंगाने की कोशिशें की गई थी लेकिन बाद में स्पी सरकार ने इस पर रोख लगा दी थी। कोट ने कहा था कि रामंदिर एक समय धंशील और भावनात्मक मुद्दा है। इसलिए ये बहतर होगा कि इस मुद्दे को दोनों पक्ष आपस में मिलकर सुझाएं। अगर जरूर पढ़ती है तो सुप्रीम कोट के जज मध्यस्ता के लिए तयार है। कोट ने दोनों पक्षों को 31 मार्च तक बाक्षीप करने के लिए वक्त भी दिया था, कोट में जवाब देने को कहा गया था। लेकिन 31 मार्च को इसे लेकर कोट में कोई चर्चा नहीं हो। लेकर के लिए और को इसे लिएजा नहीं है।